Hello friends, welcome to all of you. मैं प्रशांत चौबे आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं कि जैसा कि मैंने पहले बताया था, जब भारत नेपाल सीमा विवाद को मैं बता रहा था तो उस समय मैंने सुगौली की संधि का जिक्र किया था। और ये संधि है क्या, इसको लेकर मैंने कहा था कि एक छोटा सा मैं एक पार्ट बनाऊंगा इस पर, क्योंकि यह जो टॉपिक है वो आपके मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड भी है, इंटरनेशनल रिलेशनशिप से भी रिलेटेड है, भारत नेपाल संबंधों से भी रिलेटेड है। तो क्या है पूरा ये मैटर, क्या है सुगौली की संधि, क्या है उसकी इम्पोर्टेंस, क्योंकि जैसे ही नेपाल के द्वारा उनका जो है राजनीतिक मैप जारी किया गया, सीमा विवाद जैसी चीज़ें हो गई भारत और नेपाल के बीच में, और दोनों तरफ से काफ़ी प्रतिक्रियाएं भी मिली जो है, तो क्या है ये पूरी चीज़ें, इसको समझेंगे इस पूरे वीडियो में कि क्या है। तो उसको बताने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा कि नेपाल कभी गुलाम नहीं हुआ, लेकिन संधि की, और जो संधि थी वो कौन सी थी, तो 1816 में सुगौली की संधि थी। तो ये पूरी चीज़ें है क्या, ठीक है। सुगौली को जो संधि थी वो जो 4 मार्च 1816 को हुई थी वह थी क्या, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाते हैं। होता क्या है कि 1765 में नेपाल में गोरखा जो है वो राजतंत्र की स्थापना होती, यानी गोरखा किंगडम स्थापित होता है। अब गोरखा किंगडम जो था वो राजा पृथ्वी नारायण शाह के द्वारा जो है वह स्थापित किया जाता है। और इसकी स्थापना भी जो थी वहाँ पर जो छोटे-छोटे राजा बन गए थे, जो छोटे-छोटे स्टेट बन गए थे, उन उसके बाद स्थापित किया गया। अब स्थापित होने के बाद जो है ये गोरखा किंगडम जो है अपने को विस्तार करना प्रारंभ कर दिया। और सबसे पहले अगर कहीं से विस्तार प्रारंभ करना शुरू किए तो तिब्बत के साथ इनका संघर्ष शुरू हुआ, ठीक है। और इनका मेन कारण तिब्बत के साथ ये था संघर्ष करने का कि जो हिमालयन मार्ग था उस पर कंट्रोल करना, क्योंकि हिमालयन मार्ग जो था वो ट्रेड मार्ग हुआ करता था। लेकिन हो-, हुआ क्या कि जब तिब्बत के साथ संघर्ष हो रहा था तो चीन ने जो है वो तिब्बत का समर्थन कर दिया, और जिसके कारण नेपाल जो है यहाँ से पीछे हट गया, यानी मूव कर गया, ठीक है। अब इस संघर्ष में जो है नेपाल का स्टेटमेंट आया कि हम अब जो है लिप्त नहीं रहेंगे, हम आगे जो है ऐसी कोई भी कार्य नहीं करेंगे। अब उसके बाद गोरखा किंगडम जो था, क्योंकि उनको विस्तार करना था, तो उन्होंने जो है भारत की तरफ अपना रुख किया। और जब भारत की तरफ अपना रुख करना शुरू किया तो उसके बाद भारत के जो राज्य थे सिक्किम, वहाँ पर जो है अपने नियंत्रण को बढ़ाने का प्रयास किया। ये चीज़ हुई कि सिक्किम पर अब ये अपना नियंत्रण चाह रहे थे, ठीक है।
और लगभग 25 सालों तक, यहाँ पर जैसे सिक्किम की बात नहीं हो रही, 25 सालों तक भारत के जो है कई क्षेत्रों पर जो है अपना नियंत्रण बनाया, ठीक है। और जिसके परिणाम स्वरूप जो है नेपाल और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच एक वार की भी शुरुआत हो गई, क्योंकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी अपने क्षेत्रों का विस्तार कर रही थी, ठीक है, उधर गोरखा भी जो थे अपने क्षेत्रों का विस्तार कर रहे थे। और यह जो वार था 1814 से लेकर 1816 तक चला, यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के जो राजा थे उनके बीच में, यानी गोरखाओं के बीच में। और इस वार में जो है नेपाल जो है अपना दो बटा तीन जो क्षेत्र है, यानी दो तिहाई से ज़्यादा क्षेत्र जो है जिस पे वो अपना नियंत्रण किया था, ठीक है, उसको जो है खोना पड़ा। यानी जगह जगह जो सिक्किम, कुमाऊँ, तमाम ऐसी जगह थे, ठीक है, उस पे जो है इनको अपना नियंत्रण खोना पड़ा। फिर भी नेपाल जो है कुछ भी हो अपनी अस्मिता, संप्रभुता और सार्वभौमिकता बनाए रखा और उसके लिए उसने उसमें कोई भी समझौता नहीं किया। लेकिन उसके बाद क्या होता है, नेपाल और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में एक संधि होती है जिसको हम सुगौली की संधि कहते हैं। अब यह सुगौली बहुत आता है, तो ये है कहाँ पर? तो सुगौली एक शहर है जो बिहार के पूर्वी चंपारण ज़िले में पड़ता है, यानी बिहार में पड़ता है जहाँ पर यह संधि हुई है, यानी भारत में यह संधि हुई थी। और इस संधि पर जो हस्ताक्षर हुए वो थे 2 दिसंबर 1815 को हुए। और यह जो है प्रभाव में कब आया, तो 4 मार्च 1816 को यह, यह जो है प्रभाव में आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ें थी आपकी इससे रिलेटेड। अब थोड़ी सी देख लेते हैं कि ये जो अगर चर्चा की बात करें या एग्ज़ाम रिलेटेड की बात करें तो इसके क्या पॉइंट ऑफ व्यू हैं और इस, इससे कहाँ से जो है क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उसको हम देखते हैं। तो सुगौली संधि जो है ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के जो राजा के बीच में एक संधि है, जिसे 1814 से 1816 के दौरान ब्रिटेन और नेपाल के बीच जो है एक युद्ध के बाद हरकत में लाया गया। और इस पर जो है 2 दिसंबर 1815 को हस्ताक्षर किए गए, 4 मार्च 1816 को इस पर मोहर लगी। नेपाल की ओर से जो थे वह राजा गुरु जो राजगुरु गजराज मिश्र और कंपनी की ओर से लेफ्टिनेंट कर्नल पेरिस ब्रैडशॉ ने हस्ताक्षर किए। तो ये कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि किसके द्वारा हुआ, दोनों तरफ से कौन थे। अगर बात की जाए तो राजगुरु गजराज मिश्र की, तो इनके जो सहायक थे चंद्रशेखर उपाध्याय थे, ये भी वहाँ पर थे, ठीक है, भी आ जाता है। अब इस संधि के अनुसार जो है नेपाल के कुछ हिस्सों को ब्रिटिश भारत में शामिल करना, काठमांडू में एक ब्रिटिश प्रतिनिधि की यानी दरबार में जो है एक ब्रिटिश प्रतिनिधि रखना ताकि वह नियंत्रण का नियंत्रण तक कर सकें कि दरबार में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ कोई साजिश तो नहीं हो रही है या किसी अन्य देश अमेरिका या फ्रांसीसियों के मदद से कोई और किसी और प्रकार की कोई षड्यंत्र तो नहीं रचा जा रहा है, तो ये चीज़ों के लेके भी था। और साथ ही साथ जो है इसमें कहा गया कि ब्रिटेन की सेना में, यानी जो ब्रिटिश सेना थी उसमें गोरखाओं की भर्ती करने की अनुमति दी गई। संधि में यह साफ कहा गया कि नेपाल अब अपनी किसी भी सेवा में किसी अमेरिकी या यूरोपीय कर्मचारी की नियुक्ति नहीं कर सकेगा। अभी मैंने बताया कि अमेरिका या फ्रांस जैसी किसी भी देश से आप कोई मदद नहीं ले सकते हैं। तो ये तो था आपका यहाँ से जुड़ा हुआ, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। अब थोड़ा सा और भी देख लेते हैं कि क्या है कि अनुमति दे दे रहे हैं भाई, ये भी कह रहे हैं कि कोई नहीं होगा। तो उस संधि में जो है नेपाल के नियंत्रण वाला जो भूभाग का लगभग एक तिहाई हिस्सा नेपाल ने तो गवाही दिया था, जिससे नेपाल के राजा द्वारा कई इलाकों जिसमें सिक्किम, कुमाऊं, गढ़वाल, राजशाही और तराई के बहुत सारे क्षेत्र शामिल थे, ठीक है। बाद में तराई का कुछ हिस्सा जो है 1816 में नेपाल 1860 के करीब जो है वो नेपाल को लौटा दिया गया। कारण क्या था कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो है वह नेपाल के द्वारा जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मदद देना, ठीक है। तो ये चीज़ें थी, इससे जुड़ी हुई थी, पॉइंट ऑफ व्यू थे, बॉक्स इन्फॉर्मेशन थे। चलिए और थोड़ा सा देख लेते हैं कि संधि की शर्तें क्या थीं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के राजा के बीच हमेशा शांति और मित्रता स्थापित रहेगी, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है कि नेपाल के राजा उस सारी भूमि के दावों को छोड़ देंगे जो युद्ध से पहले दोनों राष्ट्रों के मध्य विवाद का विषय थे। उन भूमियों की संप्रभुता पर कंपनी के एकाधिकार को स्वीकार करेंगे, यानी यह मानेंगे कि हमारी भूमि नहीं है, यह ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा विजित की हुई भूमि है। चलिए देख लेते हैं कि संधि में में क्या तय हुआ। तो संधि के अनुसार जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंपे जाने वाले प्रदेश थे। पहला है कि काली, काली और राप्ती नदियों के बीच का संपूर्ण क्षेत्र, ठीक है, जिसको लेकर ये सारा विवाद छूट है अभी। बुटवल को छोड़कर राप्ती और गंडक के बीच का संपूर्ण क्षेत्र। तीसरा है कि गंडक और कोसी के बीच का संपूर्ण तराई क्षेत्र, जिस पे ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा अधिकार किया गया था। मेची और तीस्ता नदियों के बीच का संपूर्ण तराई क्षेत्र, ठीक है। नेपाल के उन भागीदारों और प्रमुखों जिनके हित पूर्वगामी अनुच्छेद तीन के उक्त भूमि हस्तांतरण द्वारा प्रभावित होते थे, तो ये तय था। साथ ही साथ कहा गया कि अब आपको जो है वह हम जो है दो लाख रुपए की पेंशन प्रतिवर्ष देंगे, ठीक है। साथ ही साथ कहा गया कि नेपाल के राजा उनके वारिस उत्तराधिकारी काली नदी के पश्चिम में स्थित सभी देशों पर अपने दावों का परित्याग करेंगे और उन देशों या उनके निवासियों से संबंधित किसी मामले में स्वयं को शामिल नहीं करेंगे। साथ ही साथ यह भी कहा गया कि नेपाल के राजा सिक्किम के राजा को उनके द्वारा शासित प्रदेशों के कब्जे के संबंध में कभी परेशान या सताने की गतिविधियों में शामिल नहीं होंगे, ठीक है।
ये सारी चीज़ें इनके द्वारा कहा जा रहा है। और यदि विवाद होता है सिक्किम या नेपाल के बीच में तो उसका, इसकी जो मध्यस्थता है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी। चलिए और थोड़ा सा देख लेते हैं कि संधि के बाद हुआ क्या। तो दिसंबर 1816 में नेपाल को मेची नदी के पूर्व और महाकाली नदी के पश्चिम के बीच का तराई क्षेत्र वापस लौटा दिया गया और एक भूमि सर्वेक्षण के द्वारा जो है दोनों राष्ट्रों के बीच सीमा को तय करने का प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। ठीक है, तो ये चीज़ें थी आपकी। और ये थोड़ा सा इसको पहले लास्ट में समझेंगे, 1950 में हुआ था क्या, तो 1923 में भी जो है एक जो संधि थी सुगौली की, तो इसको शांति और मैत्री संधि में बदल दिया गया। और जब भारत आज़ाद होता है तो भारत और, और नेपाल के जो राजशाही परिवार रहते हैं उनके बीच में भी जो है इसकी संधि होती है। तो अब थोड़ा सा देखते हैं पूरी चीज़ें लास्ट में क्या है। तो अब अगर पूरी संधि को समझें तो हम यहाँ पर पाएंगे कि नेपाल के लोगों ने इस संधि को एक्सेप्ट नहीं किया। ठीक है, काठमांडू में इसको लेकर काफ़ी विरोध भी हुआ। फिर भी आप देखेंगे 1922 में मैंने बताया कि जो है 22-23 में जो है मैं फिर संधि हुई, जिसमें यह कहा गया कि महाकाली नदी के पश्चिम के बीच का क्षेत्र और तराई क्षेत्र को वापस लौटा दिया गया है। और इसके बदले क्या हुआ कि इसमें जो 2 लाख रुपए की जो पेंशन थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो देती थी उसको रोक दिया गया, बंद कर दिया गया कि हमने तो आपका क्षेत्र लौटा दिया, अब हम आपको किसी प्रकार की कोई पेंशन नहीं देंगे। इसमें जो है मोची नदी और राप्ती नदी के बीच का तराई हिस्सा नेपाल को वापस किया गया, अभी मैंने बताया। अब थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड में जाएंगे तो अठारह सौ सत्तावन के गदर मैंने बताया कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को गोरखा जो थे वो मदद किए थे, तो जिसके परिणाम स्वरूप काफ़ी सारा बड़ा क्षेत्र जो है वह जो है नेपाल को लौटा दिया गया। अब अगर संधि के प्रभाव की बात करें यहाँ पर, तो संधि का प्रभाव में ये हुआ कि ये ब्रिटिश जो थे के पास जो है जो है ब्रिटिश के पास आया, लेकिन बाद में वापस मिल गया। ठीक है, जो भा जो 25 साल तक भारत के कई क्षेत्र जैसे कुमाऊँ, सिक्किम, इन क्षेत्रों पर नेपाल से वापस लिया गया था। तो ये तो सीधा सा था कि इन क्षेत्रों को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं छोड़ी थी। अब ये मुद्दा उठता है कि ये संधि कितनी वैध है। ठीक है, अब इसकी वैधता को अगर देखें तो ये जो संधि हुई थी वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया और नेपाली जो है जो मोनार्की थी उसके बीच हुई थी। अब यहाँ नेपाल का कहना है कि अब तो हम राजतंत्र तो हैं नहीं, अब तो हम गणतंत्र हैं, लोकतंत्र हैं, ठीक है, तो इस संधि का कोई मतलब नहीं। भारत की अगर बात करें तो नेपाल, भारत भी जो है एक आज़ाद मुल्क है, ये नेपाल का स्टेटमेंट है, और अब इस संधि का कोई औचित्य नहीं है, ये नेपाल का दावा है।
जबकि अगर भारत के दावे की बात करें तो उनका कहना है कि हम ब्रिटिश भारत के उत्तराधिकारी बने थे, तो उनके द्वारा जो किए गए कार्य थे, हम उत्तराधिकारी हैं तो हम पूर्व वाली संधि को ही मान्य मान्यता देंगे, ठीक है। संधि की शर्तों की अगर बात करें तो जो इसमें आर्टिकल नाइन है, ठीक है, आर्टिकल नाइन की बात करें तो उसमें है कि राजा का अनुमोदन होना चाहिए। तो इससे संबंधित जो पेपर हैं अभी मिल ही नहीं रहे हैं दोनों। ये सबसे बड़ा जो है दिक्कत यहीं पर आ रही है कि इससे संबंधित पेपर ही नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ यह लोग कह रहे हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने संधि तो कर ली थी, लेकिन जो हमारे राजा थे उन्होंने इसको जो थे मान्यता नहीं दी थी। तो कुल मिलाकर ये प्रश्न चिन्ह लगता है कि आज भी अगर भारत नेपाल के संबंधों की बात होती है तो इस संधि की चर्चा ज़रूर होती है, क्योंकि यह कहीं ना कहीं जो है एक प्रकार से बड़ा ही इम्पोर्टेंट मुद्दा है, ठीक है। तो आगे देखते हैं इस पर क्या भारत का स्टैंड होता है, नेपाल का क्या स्टैंड होता है और ये कहाँ तक जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी, अच्छे से समझ में आई होंगी, क्योंकि बॉक्स इन्फॉर्मेशन मैंने बता दिया है। और हर संडे को प्रयास करूंगा कि एक इंटरनेशनल रिलेशनशिप के ऊपर वीडियो बनाऊं। तो अभी के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।